भारत के सबसे रुमान चक गेमिंग प्लाटफॉर्म विंजो पर हैं सतर से भी ज्यादा गेम्स तो खेलो अपने मन पसंद गेम्स और रोज जीतो करोडो के नाम डाउनलोड नाओ प्रॉम विंजोगेम्स डाट कॉम केम में वितिया जोकिम शामिले और इसकी आदत लग सकती है जिमेदारी और अपनी जोकिम पर खेले 23 मार्श से मिस्टर की स्वेस कनाल में फसे एवर गिवन नाम के मालवाहग जहाज को कड़ी मशक्कत के बाद 29 मार्श सुभे साड़े चार बजे निकाल लिया गया चार फुटबॉल मैदान जितना बड़ा ये मालवाहग दुनिया के लिए सरदर्द बन गया था जिससे हर दिन दुनिया के अलग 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 देशों को कुछ 7,000 करोड रुपे का नुकसान हर दिन हो रहा था एवर गिवन के स्वेज कनाल में फस जाने की वज़े से दुनिया के करीब 366 जहाज इसी जगे पर फस गए और इंतजार कर रहे थी कि कब इनके आगे बढ़ने से रास्ता खुलेगा इन जहाजों में क्रूड ओयल्स, दवाईया, टेक्स्टाइल का सामान, कार से लेकर मवेशियों के खाने तक का सामान जा रहा था आई ये जानते हैं कि इतना बड़ा विशालकाय जहाज आखिर कैसे फंस गया और अब इसे निकाला कैसे गया दरसल जब ये जहाज लाल साकर को पार कर स्वेज नहर में प्रवेश किया, तब हवा के तेज बहाव की वज़े से जहाज घूम गया और अटक गया जहाज के दोनों छोर नहर के एक दूसरे किनारित तक पहुँच गया और नहर का रास्ता पूरी तरीके से ब्लॉक हो गया दरसल स्वेज कनाल के चौडाई करीब 200 से 300 मीटर है लेकिन एवर गिवन जहाज की चौडाई है करीब 400 मीटर मिस्टर के अधिकारियों ने पुष्टी करते हुए बताया है कि तेज हवा के वज़े से जहाज घूम गया और कीचड में अटक गया स्वेज कनाल के अधिकारियों के मुताविक 23 मार्ज को ये जहाज नहर में फसा था उस दिन 50 किलो मीटर प्रतिगंटे की रफ़तार से हवा चल रही थी मालूम हो कि एमवी एवर गिवन जहाज दुनिया का सबसे बड़ा मालवाख जहाज है साथ ही ये पैरिस के आईफिल टार से 20 गुनाव जादा भारी है इस जहाज को निकालने में सबसे बड़ा चैलेंज था 30,000 क्यूबिक मीटर कीचर इस जहाज को निकालने के लिए 10 टग बोट्स का सहारा लिया गया पहले 8 टग बोट्स को लगाया गया था आपको बता दें कि जिस तरह से किसी गाड़ी को खीच कर ले जाने के लिए टॉइंग वैंग होती है उसी तरह से जहाजों को खीच कर ले जाने के लिए टग बोर्ट्स होते हैं जो बेहद शक्तिशाली होते हैं आपको बता दें कि एवर गिवन जहाज मध्यामेरिका के देश पनामा का है इसे 2018 में बनाये गया था ये दुनिया का सबसे बड़ा कारकोशिप है इस जहाज का आकार 400 मीटर लंबा और 69 मीटर चोड़ा है जो हाथसे के समय 20,000 कंटेनर चीन से नेधरलेंड्स ले जा रहा था चार फुटबॉल ग्राउंड के आकार जितने बड़े इस विशालकाय जहाज ने हजारो करोड रुपए का नुकसान एक दिन में करा दिया मालूम हो कि स्वेज नेहर से हर दिन करीब 52 जहाज गुजरते हैं पिछले 40 सालों में यहाँ पर जहाजों की आवजाही में तीन गुना इजाफा हुआ है वैश्वी कारोबार के दृष्टी से यह नेहर काफी महतोपूर्ण है दुनिया का करीब 10-12 फीसदी व्यापार इसी जल मार्क से होता है एचिया और योरोप के बीज व्यापार को आसान बनाने में स्वेज नेहर काफी महतोपूर्ण है इस नेहर की आहमियत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है यह मार्क 7000 किलोमीटर की दूरी को महस 300 किलोमीटर में बदल देता है इसे समुद्र के रास्ते माल ढुलाई करने वाले जहाजों का समय बचता है और साथ में खर्जबी काम हाता है इस मार्क की बदलाद जहाजों को अफरिका महादुईब का चकर काचकर भूमध्य सागर में जाने से चुटकारा मिल जाता है आपको बता दें कि स्वेज कनाल बनने का काम 1869 में शुरू हुआ था जो 15 लाक मजदूरों की सहायता से 10 साल में पूरा हुआ 1869 में इस कनाल में आवजाही शुरू हुई ब्रिटिशर्स ने इस कनाल को बनाया था लेकिन 1956 में इस कनाल को मिस्ट्र सरकार को दे दिया गया इस कनाल की लंबाई करीबन 193.5 किलो मीटर है पूरी दुनिया का 10% ट्रेट इसी कनाल से होकर गुजरता है स्वेस कनाल की आवजाही तो खुल गई लेकिन कहा जा रहा है कि एवर गिवन में मौजूद स्टाफ के लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती है जिसमें 25 भारतिय क्रू मेंबर्स भी शामिल हैं